Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे MCQs on general knowledge, miscellaneous जो आपके टॉपिक्स हैं JKPSI में। गाइस मैं आपको बता दूं कि इससे पहले भी हमारी JKPSI के लिए एमसीक्यू सीरीज़ चल रही है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको JKPSI का टेस्ट मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का, उस पर क्लिक कीजिएगा, आपको बहुत सारी वीडियोस प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए आपको देखने को मिल सकती है। सो गाइस मैं आपको बता दूं आज के इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आज के जो हमारे क्वेश्चन होंगे 25 प्लस क्वेश्चन है, आपके एंटायर सिलेबस के रिलेटेड होंगे। कहने का मतलब जो भी आपकी जनरल स्टडीज़ है उसी के रिलेटेड होंगे, एक्स्ट्रा कोई क्वेश्चन नहीं होगा। और कुछ क्वेश्चन है इसमें J K P S, J K S S B V L W panchayat secretary के एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये वाला मैं लेक्चर जो आपका VLW में भी ऐड कर दूंगा, ठीक है, लेक्चर नंबर सेवन के तौर पे। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसी तरह की जब तक हमारा JKPSC का एग्ज़ाम नहीं कंडक्ट होता तब तक हम इसी तरह की एक टेस्ट सीरीज़ में आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, आपको MCQs करवाते रहेंगे, आपकी प्रैक्टिस को करवा चलती रहेगी इसी तरह से। जो बच्चे यहाँ पे JKSSB panchayat secretary exam की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमने फाइव सेक्शन मॉक टेस्ट लाए हैं सिर्फ General Knowledge के। बहुत सारे बच्चों ने इसको वे कर लिया है, तो आप भी जल्दी से इसको वे कर सकते हो। तो कुछ स्टूडेंट का कहना था कि क्या ये JKPSI के लिए इंपॉर्टेंट है। आप टॉपिक देख सकते हो, जैसे J&K रीऑर्गेनाइजेशन हो गया, इंडिया की ज्योग्राफी है जिसमें उस तरह के कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि आपके कुछ क्वेश्चन यहाँ से निकल सकते हैं। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप इसको JKPSI के लिए परचेज़ करो, आपकी भी चीज़ है, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो JKPSI के एग्जाम में भी आपको पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपकी ये चॉइस है, आप लेना चाहो तो ले सकते हो। बस दिए गए इसी व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज करो, आपको ये पीडीएफ हम आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर देंगे प्रोसीजर के साथ। आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर है। Boundary the line between India and Pakistan is called as. ये चाहे मैं आपको टेंथ लेवल के एग्जाम की बात करूँ, ट्वेल्थ की बात करूँ या ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम की बात करूँ, तो उस एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऐसा बीएसएफ के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें ये क्वेश्चन आया भी था देखने, तो किसी भी आप किसी भी स्टेट का एग्जाम दे रही हो तो आपको ये क्वेश्चन पूछने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बन सकते हैं। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बाउंड्री के जो लाइन उसको हम क्या बोलते हैं, एमसी मोहन लाइन बोलते हैं, मैग्नोट लाइन बोलते हैं या रेड क्लिफ, तो उसको बोलते हैं हम रेड क्लिफ लाइन। याद रखना, option C is the correct option. अगर यहाँ पे हम बात करें कि एमसी मोहन लाइन जो महोन महोन जो लाइन है वो किन कंट्री के बीच में आती है, वो आती है आपकी चाइना और इंडिया के बीच में। किसके बीच में? चाइना और इंडिया के बीच में आती है। उसके बाद आती है मैग मैगिनोट। मैगिनोट जो लाइन है वो आती है आपकी जर्मनी और फ्रांस के बीच में। जर्मनी और फ्रांस के बीच में ये लाइन है जिसे सेपरेट करती है, ठीक है। ये तीन लाइन हमने पढ़ ली। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि mountain range that runs between Narmada and Tapti river, जिसको तावी रिवर बोलते हैं हम, एक ही बात है, उनके बीच में एक माउंटेन रेंज है जो रन बिटवीन नर्मदा और ताप्ती रिवर के बीच में चलती है। तो कौन सी? शिवालिक रेंज है। शिवालिक रेंज तो सर यहाँ पे इसका कोई काम नहीं है। अजंता रेंज, सतपुरा या विंध्या, ऑप्शन आपका आएगा विंध्या या सतपुरा। आपके माइंड में भी ये लग रहा होगा कि इसका राइट ऑप्शन इनमें से उनमें से एक है, तो वो है आपका सतपुरा रेंज। सतपुरा जो रेंज है वो माउंटेन रेंज है जो रन करती है बिटवीन नर्मदा और ताप्ती रिवर के बीच में। नर्मदा और ताप्ती जो रिवर हैं ये आपकी बेस्ट ब्लोइंग रिवर है, बेस्ट ब्लोइंग रिवर है, ठीक है, ओके। उसके बाद आता है कि outer most layer of the Himalayan, Himalaya की आउटर मोस्ट लेयर, ये इनर, बाहरी, ग्रेट, लेसर, ये सारी इनर होगी। शिवालिक जो है ये आपकी कौन सी है? आउटर मोस्ट लेयर है हिमालयन रीजन माउंटेन्स की। What does the writ of mandamus mean? Mandamus का मीन क्या है, क्या मतलब है इसका? रिट है ना, कितनी रिट है हमारी, जरा कमेंट करके बताइए कितनी रिट है टोटल हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। We command you may have the body by what warrants to be certified. तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है वी कमांड, ठीक है जी। अब next question is that who was the first Portuguese viceroy India? First Portuguese के वाइसराय कौन थे इंडिया में? वास्को डी गामा, डियाज थे, फ्रांसिस्को द अल्मीडा या फिर एल्बुकर्क। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका फ्रांसो, Francisco de Almeida, right option आपका सी हो जाएगा। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, Jkssb की कर रहे हो, एसएससी की कर रहे हो, तो आपके लिए क्वेश्चन, क्योंकि ये General Knowledge जो इंडिया बेस पे है, ठीक है जी। अजंता केव्स इन कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है, हिमाचल प्रदेश में, कर्नाटका या मध्य प्रदेश में? तो अजंता जो केव्स हो, केव्स होगी, अजंता होगी, एलिफेंटा केव्स होगी, ये सारी केव्स जो है महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलती है। उसके बाद होता है कि when was the Panchayati Raj system introduce in India? India में पंचायती राज सिस्टम कब इंट्रोड्यूस किया गया? 1945 में, 1950 में, 1959 में या फिर 1962 में? तो ये इंट्रोड्यूस किया गया 1959 में, ठीक है जी। उसके बाद आता है कि what is the shape of the Pacific Ocean? Pacific Ocean की क्या शेप है? ऑलमोस्ट सर्कुलर है, एस शेप्ड है, ऑलमोस्ट ट्राइंगल है, नन ऑफ the these है। तो इसकी जो शेप है वो ऑलमोस्ट ट्राइंगल की तरह मानी जाती है। Which of the following is the cold ocean current? Cold ocean current कौन सी है इनमें से? गल्फ स्ट्रीम है, अग्लास करंट है, लैब्राडोर करंट है या फिर अलास्का करंट है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका लैब्राडोर करंट है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं, इनको नोट, क्योंकि ये सारे जो क्वेश्चन है ना ये प्रीवियस आस्क्ड ईयर क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चन।
Harappa, Harappa is located on the bank of river, कौन सी रिवर के बैंक में लोकेट करता है? इंदुस, राबी, ब्यास, सतलुज। तो राइट ऑप्शन आपको हो जाएगा राबी रिवर। जितने बच्चे रावी रिवर बोल रहे हैं बहुत बढ़िया। Kakori conspiracy case took place in the year, इसको ककोरी कांड के नाम से भी जानते हैं हम। ये कब हुआ था? ये हुआ था 1925 में। Doddabetta peak is located in the Anamudi, Anamudi में, अनाईमलाई में लोकेटेड है, महेंद्रगिरी में है, नीलगिरीज में है या फिर शवरॉइस में है। तो जो आपकी डोडा बेटा जो पीक है वो आपकी नीलगिरीज में है, और नीलगिरीज कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। नीलगिरीज हिल में कौन कौन सी घाट ज्वाइन करते हैं? ईस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न घाट्स जहाँ पर ज्वाइन करते हैं वो नीलगिरी है। पॉइंट्स है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Kal Baisakhi gives rainfall to, Kal Baisakhi किसको रेनफॉल देती है? राजस्थान को देती है, वेस्ट बंगाल को, पंजाब को, गोवा को। क्लाइमेट से क्वेश्चन है, ज्योग्राफी से क्वेश्चन है। West Bengal is the right option. What is commonly known as white plague? White plague किसको बोलते हैं? टाइफाइड को बोलते हैं, मलेरिया को बोलते हैं, ट्यूबरक्लोसिस को बोलते हैं, प्लेग को बोलते हैं। तो वाइट जो प्लेग है वो बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस को, टीबी को। ठीक है जी, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Which layer of the earth atmosphere contains the ozone layer? Stratosphere, stratosphere, stratosphere is the right option. अब बोलता है कि the amount of energy as is pass from one trophic level to the another ecosystem में, तो क्या होगा? इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा? हम इकोलॉजिकल पैरामीटर्स जो देखते हैं, ठीक है जी, ये प्रोड्यूसर हो गया, प्राइमरी प्रोड्यूसर, ये कंज्यूमर हो गए, ये सेकेंडरी कंज्यूमर जो भी हैं, ठीक है। इस तरह से जो energy level ten percent, according to ten percent law हमें कहता है कि जो भी एनर्जी होगी वो टेन परसेंट रिड्यूस होती रहेगी, तो इट मीन्स डिक्रीज होगी। बोलता है कि how many members can be nominated by the president of India in the Rajya Sabha. Rajya Sabha में तो टोटल स्ट्रेंथ जो रहती है वो टू फिफ्टी रहती है, पर जो प्रेसिडेंट इनको नॉमिनेट कर सकता है वो सिर्फ आपके ट्वेल्व होते हैं। तो राइट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। राइट टू वोट एक लीगल राइट है, ठीक है जी। उसके बाद आता है कि the concept of biodiversity hotspot is given by, किसने दिया था? एफ पी ओडम ने दिया था, नॉर्मन मायर्स ने दिया था, जेम्स लवलॉक ने दिया था या रचेल कार्सन ने दिया था। तो ये जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का जो कंसेप्ट है वो देने वाले हैं नॉर्मन मायर्स द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, who was the first president of India to make use of the pocket veto? Pocket veto का कौन से प्रेसिडेंट थे? वो थे आपके ज्ञानी जैल सिंह द्वारा। ठीक है जी, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। अब ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Indian statutory commission in 1928 was head by, किसके द्वारा ये हेड की गई थी? डैनियल रेडक्लिफ द्वारा, वाइसरॉय लॉर्ड इरविन द्वारा, सर जॉन सीमन द्वारा, वाइसरॉय लॉर्ड कैल्मसर द्वारा, किसके द्वारा ये की गई थी?
चेल्मसर द्वारा, तो ये की थी, थी डैनियल रेडक्लिफ द्वारा। Okay, deepest trench of the Indian Ocean, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Java trench, Aleutian trench, Atacama trench या फिर टाइजर ट्रेंच। तो इसको बोलते हैं हम जावा ट्रेंच। जावा ट्रेंच के नाम से जानते हैं, जो डीपेस्ट ट्रेंच है इंडियन ओशियन का। खासी ट्राइब्स, ये आपका सोशल ज्योग्राफी से क्वेश्चन बन सकता है। खासी ट्राइब्स लाइफ्स लिव्स इन कहाँ पे? मेघालय में। देखो गारो खासी जयंतियाँ पढ़ी है ना, तो मेघालय में, तो राइट ऑप्शन आपका मेघालय हो जाएगा। हिल्स के बारे में बात कर रहा हूँ। ब्लैक सॉइल, इस क्वेश्चन, इस ब्लैक सॉइल के रिलेटेड ना क्वेश्चन पूछा गया था JKPSI में, किसकी सुइटेबल के लिए रहते, कॉटन के लिए थे, दक्कन प्लेटू में। अब यह आता है कि black soil is also known as by which of the following name, किस रगूर के नाम से जानते हैं? JKSSB के एग्जाम, किसी एग्जाम जूनियर असिस्टेंट के एग्जाम में पूछा गया था ये question. The term white revolution is related with operation of flood that is known as milk. Milk के साथ रिलेट करता है वाइट रेवोल्यूशन। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन आता है कि which of the following is not listed as the fundamental right in the Indian constitution. इनमें से हमारा कौन सा एक इन फंडामेंटल राइट्स है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिस्टेड नहीं है? Equality of opportunity in matters of public employment, equal opportunity, ये हमारा एक फंडामेंटल राइट्स है। Freedom of speech and expression, ये भी है। इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये भी है। फ्री लीगल एड, ये हमारा कोई भी ऐसा फंडामेंटल राइट्स नहीं है जो कि मेंशन हो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। तो ये थे आज के हमारे 25 प्लस क्वेश्चन। आपके कितने ठीक हुए कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस क्वेश्चन का आंसर आपने होमवर्क में बताना है। जितने बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं इसका आंसर आपने होमवर्क में बताना है कि इनमें से इसका क्या आंसर होगा कि Duncan passage is situated between. देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्योग्राफी से क्वेश्चन है, VLW में बन सकता है, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में बन सकता है, JKPSI के एग्जाम, किसी भी एग्जाम में ये बन सकता है क्वेश्चन कि डंकन पैसेज कहाँ पे सिचुएटेड है। ठीक है गाइस, अगर आपकी कोई भी क्यूरीज है हमारे साथ शेयर कर सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के हैंडल्स हमारे पास हैं, Instagram, Facebook, Facebook group, Facebook page को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। जो जो बच्चे जिस जिस प्लेटफॉर्म में अवेलेबल हैं तो उस पर हमें ज़रूर फॉलो कर दीजिएगा। WhatsApp group, sorry Facebook group पे भी ज्वाइन कर सकते हो, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम को भी आप ज्वाइन कर सकते हो jk practice के नाम से। टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि वहाँ पे सबसे पहले वीडियो का लिंक वहीं पे शेयर होता है, उसके बाद ही हमारी क्लास होती है, क्योंकि वहाँ पे शेड्यूल पूरा रहता है कि कब हमारी क्लास कब तक होनी है, पूरा शेड्यूल हमारा वहीं पे बनता है। कोई इंपॉर्टेंट मैसेज जो देना होता है बच्चों को क्लास का, कोई भी कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन प्रोवाइड, पीडीएफ वगैरह, वो हमें टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करनी पड़ती है। तो आप टेलीग्राम पर जाके jk practice भी सर्च कर सकते हो, और अगर सर्च करके नहीं आपको मिल रहा है तो आप लिंक के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। So okay guys, bye bye and take care and God bless you to all of you.